तो आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं H S first year economics के important questions को। तो important questions के साथ आंसर्स भी देखेंगे हम लोग। इस वीडियो में हम लोग unit 2 यानी कि collection, organisation and presentation of data की practicals के बारे में बात करेंगे। theory की वीडियो ऑलरेडी हम लोगों ने इस चैनल पे बना रखी है, काइंडली आप जो है ना उस वीडियो को भी जाकर ज़रूर चेकआउट करना कि हम लोगों ने theory, जैसे ये सब सारे theory ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर रखी है। तो स्पेशली जो है ना हम लोग इस वीडियो में practicals के बारे में डिस्कस करेंगे कि इस यूनिट से आप लोगों को एग्जाम्स में कौन से कौन से ऐसे practicals हैं जिनको आप लोगों को करके जाना चाहिए। बहुत लोगों ने बोला कि सर आप practicals पे वीडियो बना दीजिए, तो मैं theory और प्रैक्टिकल दोनों के ही ऊपर वीडियो बनाऊंगा। अगर आने वाले चैप्टर्स के ऊपर अगर आपको वीडियो चाहिए तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, और अगर पीडीएफ अच्छी लगे तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पे जाकर छोटी सी पेमेंट करके आप ये पीडीएफ ले सकते हो। तो चलिए देर ना करते हुए इस प्रैक्टिकल की वीडियो की स्टार्ट शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे, देखो यहाँ पे क्वेश्चन से, यहाँ पे हम लोग सबसे पहले सूटेबल डायग्राम बनाने के लिए दिया गया है। इस तरीके के छोटे-छोटे सूटेबल डायग्राम हो सकते हैं आप लोग को दिया जाए, जैसे कि represent the following information with the help of suitable diagram. तो सूटेबल डायग्राम बनाना है, दिया क्या है क्वेश्चन में, ईयर दिया हुआ है और इनकम दिया है 2002, 3, 4, 5, 6, 7, ठीक है। तो यहाँ पे ना इसको हम लोग बार ग्राफ से क्या कर सकते हैं, प्लॉट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या बनाएंगे, ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया, ये हमारा वाई एक्सिस हो गया, ठीक है। तो इस तरीके के एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को आप लोगों को क्या कर लेना है, बना लेना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो, इसको ले लेना 5, 10, 15, 20, 25, 30। क्यों ऐसा क्यों लिया गया, क्योंकि देखो यहाँ पे सबसे हाईएस्ट जो नंबर है हमारा यहाँ पे twenty six, twenty, sorry, twenty nine दिखाई दे रहा है, यानी कि 30 तक अगर हम लोग बनाते हैं तो हो जाएगा। तो यानी कि 30 तक हम लोग बना रहे हैं। अगर ज़्यादा नंबर होगा तो गैप जो है ना बड़े बड़े ले लेना है। उसके बाद 2002 में, 2002 में कितना था, 18 था, तो ये 15 और 20 के बीच में आएगा, तो यहाँ ये हो गया हमारा 18। फिर उसके बाद था 20, तो उसके बाद आ गया हमारा, ये रहा हमारा 20। उसके बाद था 26, तो ये 20 ठीक 25 के थोड़ा सा ऊपर हो जाएगा 26। उसके बाद हमारा 19, ये जो 20 है 20 से थोड़ा सा नीचे होगा, ये हमारा 19 2005 में। तो इस तरीके से आप लोग बार ग्राफ को बना सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, बार डायग्राम हम लोग को ड्रॉ करना है, लेकिन यहाँ पे देखो बार डायग्राम ड्रॉ तो करना है, लेकिन यहाँ पे ना ये सिंपल बार डायग्राम नहीं है, ये हमारा है मल्टीपल बार डायग्राम या फिर डबल बार डायग्राम भी हम लोग इसको कहते हैं, ठीक है। देखो क्या दिया हुआ है, इंपोर्ट दिया हुआ है, एक्सपोर्ट दिया हुआ है ईयर के साथ, यानी कि ऐसे क्वेश्चंस को हम लोग को जो है ना डबल बार डायग्राम बनाना पड़ता है। तो उसके लिए सेम हम लोग वापस दोबारा क्या करेंगे, एक्स एक्सिस को बनाएंगे और यहाँ पे वाई एक्सिस को बनाएंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि सबसे हाईएस्ट नंबर कितना है यहाँ पे। तो हाईएस्ट नंबर देखो यहाँ पे मुझे 170 दिखाई दे रहा है, तो अराउंड समझ लो अराउंड 180 टू 200 के आसपास अगर हम लोग ले लेते हैं तो हो जाएगा। तो उसके लिए हमें गैप कितना कितना रखना पड़ेगा, करीब करीब 25 हम लोग गैप रखेंगे तो अच्छा होगा।
आप लोग थर्टी करके भी गैप रख सकते हो, फिफ्टी करके भी रख सकते हो, लेकिन ऐसा रखना कि बहुत ज़्यादा भी ना हो जाए और बहुत कम भी ना हो जाए। तो उसके बाद ये एक्स एक्सिस हमारा और वाई एक्सिस बन गया। उसके बाद हम लोग बनाएंगे गैप्स, जो है ये twenty five, fifty, seventy five, hundred, one twenty five, one fifty, उसके बाद वन सेवेंटी फाइव। उसके बाद हम लोग जो है ना इंपोर्ट के लिए अलग और एक्सपोर्ट के लिए अलग, जैसे कि इंपोर्ट के लिए देखो हम लोगों ने इस तरीके का मार्क रखा है और एक्सपोर्ट के लिए हम लोग डॉटेड, डॉटेड यहाँ पे डॉटेड रखा है। तो सबसे पहला 2003 को बनाते हैं। 2003 में हमारा इंपोर्ट कितना है, 80 है और एक्सपोर्ट हमारा कितना है, 72 है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे 80, तो ये 75 से ठीक ऊपर होगा 80, थोड़ा सा ऊपर, हल्का सा ऊपर होगा, और 75 से नीचे होगा हमारा ये वाला 72। तो ये 72 था हमारा एक्सपोर्ट और 80 था हमारा इंपोर्ट। इसी तरीके से बाकी सारे डायग्राम्स को भी आप लोगों को कंप्लीट कर लेना है और उसमें सारे सिंबल्स को आप लोगों को दे देना है। ठीक है, इस तरीके से आप लोगों को डबल बार डायग्राम बना लेना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं जिसमें, जिसको हम लोग कहते हैं सब डिवाइडेड बार डायग्राम। तो कई बार सब डिवाइडेड बार डायग्राम भी पूछे जाते हैं। यहाँ पे क्या होगा देखो, तीन या फिर तीन से ज़्यादा क्वांटिटी दिए होंगे, जैसे 2006 और 2007 का दिया गया है वीट, कॉटन, राइस। तो सबसे पहले ना क्वेश्चंस में हम लोग क्या करेंगे पता है, क्वेश्चंस में अगर टोटल नहीं दिया हो तो फिर भी हम लोग टोटल कर लेंगे। ये थर्टीन, टेन और सेवन, इन दोनों का टो-, तीनों का टोटल हो जाता है थर्टी। उसके बाद फिफ्टीन, ट्वेल्व, एट, इन तीनों का टोटल हो जाता है हमारा कितना, थर्टी फाइव। तो चलो देखते हैं इसको बनाना कैसे है। तो सबसे पहले ना इसको हम लोग बनाएंगे कैसे, वापस दोबारा वही एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना लेंगे। अब देखो सबसे हाईएस्ट कितना हमारा थर्टी फाइव है, तो कम से कम थर्टी फाइव तक होना चाहिए। हम लोग गैप कितने रखेंगे, फाइव फाइव रखेंगे तो पाँच छः सात गैप में हो जाएगा। अगर टू टू करके रखेंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, टेन टेन करके रखेंगे तो बहुत छोटा हो जाएगा। तो सबसे पहले क्या करना है, जैसे टू थाउजेंड सिक्स, अब ये टू थाउजेंड सिक्स यहाँ पे नीचे लिख लेना है, यहाँ पे टू थाउजेंड सेवन लिख लेना है। उसके बाद हमें क्या करना है, देखो थर्टी है पहले वाले में, तो सबसे पहले थर्टी के सीधा सीधी, यानी कि थर्टी के सीधा सीधी हम लोग एक बार बना देंगे। उसके बाद नीचे से स्टार्ट करेंगे वीट, वीट कितना हमारा थर्टीन है, तो वीट थर्टीन है, इसका मतलब फिफ्टीन और टेन के बीच में होगा, तो फिफ्टीन और टेन के बीच में ये मार्क लगा देना, ये हमारा वीट हो गया। फिर यहाँ थर्टीन से टेन ज़्यादा कितना होगा, थर्टीन से टेन, थर्टीन प्लस टेन कितना हो जाएगा हमारा ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। तो यानी कि ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फाइव के नीचे आएगा, तो ट्वेंटी फाइव के नीचे फिर एक मार्क लगा देना है। तो ये अब तीन भागों में बढ़ गया, पहला हो गया हमारा वीट, उसके बाद हो गया हमारा कॉटन, उसके बाद हो गया हमारा राइस, और तीनों के लिए अलग-अलग सिंबल इस्तेमाल कर लेना है। इसी तरीके से हम लोगों को नेक्स्ट टू थाउजेंड सेवन को भी बना लेना है। टू थाउजेंड सेवन में थर्टी फाइव है, तो ठीक थर्टी फाइव के सीधा सीधे हम लोग को एक बार बना लेना है। फिर उसके बाद पहला हमारा फिफ्टीन है, तो फिफ्टीन के सीधा सीधी हम लोग को एक मार्क लगा देना है। फिर फिफ्टीन प्लस ट्वेल्व हो जाएगा हमारा ट्वेंटी सेवन, यानी कि ट्वेंटी फाइव के ठीक थोड़ा सा हल्का सा ऊपर हम लोग को मार्क लगा देना है। तो इस तरीके से हो जाएगा हमारा सब डिवाइडेड बार डायग्राम। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ये है रिलेटेड टू पाई डायग्राम। अब ये पाई डायग्राम में क्या क्वेश्चन पूछा गया, इस तरीके से आप लोगों को आइटम्स ऑफ एक्सपेंडिचर दिया जा सकता है, जैसे कि फूड है, क्लोथिंग है, हाउस रेंट है। एक्चुअली ये स्पेलिंग मिस्टेक है, ब्लाउज रेंट है, तो ये एक्चुअली हाउस रेंट है, हाउस रेंट है, ठीक है, house rent, fuel and lighting और मिसलिनियस, तो ये अमाउंट्स हैं। तो पहले इसके लिए हम लोग को एक सोल्यूशन टेबल बनाना होगा। अब सोल्यूशन टेबल में हम लोग कैसे बनाएंगे, सबसे पहले तो फूड जैसे दिया गया था वैसे लिख लेंगे, ये हमारा हाउस है, क्लोथिंग है, है ना, फ्यूल है, मिसलिनियस है, इसको लिख लेंगे। उसके बाद लिखने के बाद ना हम लोग इनको क्या कर देंगे, टोटल कर देंगे। तो टोटल आ गया हमारा हंड्रेड। उसके बाद हमें निकालना होता है डिग्री। तो डिग्री कैसे निकालते हैं, देखो यहाँ पे ट्वेंटी है ना, तो ट्वेंटी डिवाइडेड बाई ये हमारा जो टोटल था इसको हम लोग डिवाइड करेंगे टोटल से, और हमें पता है कंप्लीट एंगल में थ्री सिक्सटी डिग्री होते हैं, तो थ्री सिक्सटी से हम लोग इंटू कर देंगे, तो ये हमारा आ गया सेवेंटी टू डिग्री। उसके बाद ये हंड्रेड और ये हमारा जो टोटल था वो और थ्री सिक्सटी से इंटू, तो ये आ गया हमारा थर्टी सिक्स डिग्री। फिर ये ट्वेंटी फाइव और ये हमारा टोटल और थ्री सिक्सटी से इंटू, तो ये हमारा आ गया नाइन्टी डिग्री। इस तरीके से बाकी सारे ही चीज़ों को हम लोग कर लेंगे। और जैसे फूड का सेवेंटी टू डिग्री, क्लोथिंग का थर्टी सिक्स, हाउसिंग रेंट का नाइन्टी डिग्री, फ्यूल और लाइटिंग का वन ट्वेंटी सिक्स और मिसलिनियस का थर्टी सिक्स डिग्री, टोटल मिला के हो गया हमारे थ्री सिक्सटी। इसको ऐड करके देख लेना, अगर ऐड करके थ्री सिक्सटी डिग्री नहीं आता है तो that means आपने कहीं ना कहीं गलती की है। उसके बाद कंपास से एक सर्कल बना लेना है। कंपास से सर्कल बना लेने के बाद एक कोई भी लाइन ले लेना है, एक स्केल से एक लाइन ले लेना है। उसके बाद एक एक करके आप लोगों को बनाता चला जाना है। जैसे कि ये नाइन्टी डिग्री है तो पहले नाइन्टी डिग्री बना लेना, फिर उसके बाद यहाँ से मेजर करके जो नेक्स्ट है उसको बनाते हैं ना, उसके बाद उसके बाद इस तरीके से आप लोगों को कंप्लीट कर लेना है with the help of your protractor. Protractor के हेल्प से आप लोगों को इसको बना लेना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा हिस्टोग्राम से रिलेटेड। तो देखो हिस्टोग्राम से रिलेटेड हम लोग को, हम लोग कैसे बनाते हैं क्वेश्चंस को, इसको ध्यान से समझना, ठीक है। हिस्टोग्राम में ना हमेशा कंटिन्यूस सीरीज होना जरूरी है। जैसे यहाँ पे zero to five, five to ten, ten to fifteen, फिर उसके बाद fifteen to twenty, twenty to twenty five, twenty five to thirty, thirty to thirty five. तो कंटिन्यूस सीरीज होना बहुत ज़रूरी है। अगर कंटिन्यूस नहीं है तो आप लोगों को एक टेबल बना के point five minus point five plus करके जो ना बना लेना होता है, ठीक है। तो यहाँ तो कंटिन्यूस सीरीज है तो हम लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमें पता है जीरो टू फाइव जो है ना वो फोर आ गया, जी, फाइव टू टेन, टेन आ गया, टेन टू फिफ्टीन, फोर्टीन आ गया। तो चलो इसको हम लोग करते हैं। तो सबसे पहले तो वही एक एक्स एक्सिस बनाएंगे और फिर यहाँ पे वाई एक्सिस बनाएंगे। तो सबसे पहले देख लेना हाईएस्ट है कितना, हाईएस्ट हमारा है thirty to thirty five, that means thirty five तक हम लोग बना लेते हैं तो हो जाएगा। जैसे हम लोग को पता है हम लोग थर्टी फाइव फोर्टी के आसपास होता है तो हम लोग फाइव फाइव ले लेते हैं, फिफ्टी तक हो जाए ना तो भी फाइव फाइव ले लेना अच्छा रहता है। तो हम लोग को सबसे पहले पता है जीरो टू फाइव में कितना था, फोर था, तो ये फोर जो है ना वो फाइव के ठीक थोड़ा सा नीचे होगा। और एक बात याद रखना, जैसे बार डायग्राम होता है ना उसके बीच में गैप होते हैं, हिस्टोग्राम के बीच में गैप नहीं होता है। तो हिस्टोग्राम जो है ना वो सटा सटा होता है, क्यों? क्योंकि ये कॉन्टीन्यूस है। तो सबसे पहला जीरो टू फाइव हमारा फोर तक, उसके बाद था हमारा five to ten, five to ten कितना था, टेन, तो टेन के सीधा सीधे हम लोगों ने एक बार बना दिया। फिर उसके बाद ten to fifteen, ten to fifteen कितना था हमारा, टेन टू फिफ्टीन फोर्टीन था, यानी कि ये फिफ्टीन से ठीक थोड़ा सा नीचे होगा। और फिर उसके बाद फिफ्टीन टू ट्वेंटी कितना था हमारा, ट्वेंटी टू, तो ये ट्वेंटी के ठीक थोड़ा सा ऊपर होगा। तो इस तरीके से कंटिन्यूस सीरीज जो है ना वो सटा सटा करके आप लोगों को एक एक बार बना देना है। इस तरीके से हो जाता है हमारा हिस्टोग्राम कंप्लीट।
नेक्स्ट हम लोग देखेंगे अगर हिस्टोग्राम्स में अगर मान लो कि गैप है जैसे zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, है ना, यहाँ पे देखो फोर्टी टू सिक्सटी आ गया है और फिर सिक्सटी टू नाइन्टी आ गया। तो पहले ना इन गैप्स को क्या कर लेना पड़ता है, हमें ठीक कर लेना पड़ता है, उसके बाद हम लोग चाहे तो इनको बना सकते हैं। वापस दोबारा सेम सेम प्रोसेस अपनाएंगे यहाँ पे और इसको हम लोग बना लेंगे, ठीक है। चलो अब देखते हैं फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन। तो इस यूनिट से कई बार ना फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन्स भी पूछे जाते हैं। तो फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन को कैसे बनाना है, तो फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन को बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन को समझेंगे। वापस दोबारा फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन में भी कंटिन्यूस सीरीज होने चाहिए, नहीं होगा तो बना लेना है। Zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty, इस तरीके से कंटिन्यूस सीरीज है। तो हाईएस्ट नंबर हमारा क्या है, मतलब यहाँ पे कितना है, यानी कि जो है ना वो कितने तक जा सकता है। तो देखो यहाँ पे ना आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा ये थर्टी फाइव तक हाईएस्ट जा सकता है। तो थर्टी फाइव तक हाईएस्ट जा सकता है, यानी कि हम लोग फाइव फाइव करके वापस दोबारा वही बना लेंगे एक्स वाई एक्सिस पे। तो हम लोगों ने बना लिया थर्टी फाइव तक। उसके बाद पहला जो है हमारा जीरो टू टेन, हम लोग यहाँ से डालेंगे, ठीक है, zero ten twenty thirty forty fifty sixty seventy eighty, eighty तक है तो एट्टी तक बना लेंगे तो हो जाएगा। आप चाहो तो यहाँ पे नाइन्टी भी डाल सकते हो। उसके बाद क्या करना है, जीरो टू टेन। अब जीरो टू टेन में कितना है, टेन है, तो सबसे पहले हम लोग टेन, तो यहाँ पे टेन ले लेंगे। पहले हिस्टोग्राम बना लेंगे, ठीक है। पहले जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, पहले हिस्टोग्राम बना लेंगे। टेन टू ट्वेंटी में कितना है, एटीन है, तो ट्वेंटी से ठीक नीचे होगा यहाँ पे, तो एक बार हम लोग को बना लेना है। फिर ट्वेंटी टू थर्टी कितना, थर्टी फाइव है, तो ये रहा हमारा थर्टी फाइव, तो ठीक इसके साथ हम लोग को एक और बार बार बना लेंगे। इसी तरीके से सारे बार्स को हम लोग क्या कर लेंगे, कंप्लीट कर लेंगे। जैसे ही सारे बार्स को हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया, फिर उसके बाद क्या कर लेना, मिड सेक्शन को। मिड सेक्शन पे सारे जो है ना, जो भी सारे मिड सेक्शन है उन पे जो है डॉट डॉट लगा लेना है, डॉट डॉट लगा लेना है। और फिर उसके बाद इसको स्केल से क्या कर देना है, कनेक्ट करवा देना है। इस तरीके से हमारा बन गया क्या, फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन। इसे हम लोग कहते हैं फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन। नेक्स्ट और लास्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो ओगिव वाला क्वेश्चन है। तो यहाँ पे ओगिव में क्या दिया रहेगा, क्लास इंटरवल आप लोग को दिया रहेगा, उसके साथ फ्रीक्वेंसीज दिए रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे भी आधा हाफ क्वेश्चन है। अच्छा, उसके बाद ना पहले तो इसके लिए देखो, सबसे पहले तो हम लोग को अगर क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी दिया है तो हम लोग को जो है ना क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी भी निकालना होता है। अगर लेस देन बोला, अगर एग्जाम में बोला कि लेस देन बनाना है तो ये, ये और ये कॉलम बनेगा सिर्फ। और अगर आप लोग को मोर देन बोला तो आप लोग जो है ना ये, ये और ये बनाओगे। और अगर बोला दोनों ही बनाना है, लेस देन और मोर देन, या फिर मीडियन निकालना है ओगिव के साथ, तो जो है ना आप लोग को वो चारों ही बनाना होगा। मैं बताऊंगा कि कैसे बनाना है। सबसे पहले तो पता करना है कि क्वेश्चंस में जो दिए गए हैं, जैसे यहाँ पे देखो क्वेश्चन में फ्रीक्वेंसी लिखा है, अगर ना लिखा रहे, अगर सीधा नंबर्स दिया रहे तो कई बार क्या होता है, अगर इंक्रीजिंग ऑर्डर या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में है तो वो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है। और अगर मान लो कि ऊपर नीचे हो रहा है, जैसे देखो यहाँ पे सिक्स है, नाइन है, थर्टीन है, इंक्रीज हो रहा है, ट्वेंटी थ्री है, फिर डिक्रीज हो रहा है, इसका मतलब ये फ्रीक्वेंसी है। तो सबसे पहले कॉलम में क्लास इंटरवल डाल लेना है, फिर हम लोग को फ्रीक्वेंसी डाल लेना है। उसके बाद लेस देन बनाएंगे हम लोग। तो लेस देन में क्या करना होता है हम लोग को, लेस देन में हम लोग को ऐड करते चलना है। तो पहला तो सिक्स, उसके बाद सिक्स प्लस नाइन कितना हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा। फिर ये फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी थर्टीन मिलके हो जाएगा ट्वेंटी एट। फिर ये twenty eight plus twenty three ये हो जाएगा हमारा फिफ्टी वन। फिर ये फिफ्टी वन प्लस नाइनटीन हो जाएगा सेवेंटी। फिर ये सेवेंटी प्लस इस तरीके से ना ये प्लस होते होते जो ना ये यहाँ पे हंड्रेड आ गया, यानी कि पहला वाला सिक्स ही लिख देना है, उसके बाद उसके बाद वाले नंबर से ना ऐसे ऐसे करके प्लस करते करते चलना है।
उसके बाद मोर देन में, मोर देन में क्या करना है, मोर देन में देखो जो लास्ट नंबर आया हमारा, यानी कि यहाँ पे भी आप यहाँ से भी ये इसका लास्ट नंबर या फिर आप इसको टोटल करोगे तो भी जो आएगा वो, उसको हम लोग को यहाँ पे सबसे ऊपर लिख देना पड़ता है। यहाँ पे लिख दिया हम लोगों ने हंड्रेड, अब ये हंड्रेड से माइनस कर देना सिक्स, आ गया नाइन्टी फोर। अब ये नाइन्टी फोर से हम लोग माइनस करेंगे नाइन, आ गया एट्टी फाइव। फिर एट्टी फाइव से हम लोग को माइनस करना होगा थर्टीन, फिर सेवेंटी टू से माइनस करेंगे ट्वेंटी थ्री, फिर फोर्टी नाइन से माइनस करेंगे नाइनटीन, फिर सिक्स नाइन थर्टी से माइनस करेंगे फिफ्टीन, फिर फिफ्टीन से माइनस करेंगे नाइन, तो आ जाएगा। इस तरीके से हमारा टेबल हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है। अब उसके बाद ना, उसके बाद हमें करना क्या है, देखो उसके बाद पहले लेस देन बनाएंगे और फिर मोर देन बनाएंगे, ठीक है। तो फिर वही हमारा एक्स एक्सिस और ये हमारा होगा वाई एक्सिस। तो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में सबसे पहले तो देखो यहाँ पे जीरो स्टार्ट करेंगे, फिर twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty, forty five, fifty, fifty five, sixty, इस तरीके से वो ना चलता चला जाएगा, ठीक है, चलता चला जाएगा। तो सबसे पहले हमारा ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव है। देखो सब जो है ना हम लोग सारे गैप हम लोगों ने क्या लिया है, फाइव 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 यहाँ पे गैप लिया, और यहाँ पे जो है ना गैप ज़्यादा है, कितना है, ट्वेंटी गैप है, इसलिए ना यहाँ पे एक मार्क लगाना पड़ता है, ये वाला मार्क टक मार्क, ठीक है। तो ये मार्क इसलिए लगता है अगर गैप ज़्यादा हो गया है तो, यानी कि सारे गैप सेम है लेकिन यहाँ पे गैप सेम नहीं है, तो इसलिए ये मार्क लगाना पड़ता है। तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव, अब ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव यहाँ पे है, दिख रहा है ना, ये यहाँ पे है, यहाँ पे जो गैप है हमारा। अब ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव में हमारा लेस देन में कितना सिक्स है, डैट मीन्स हम लोग क्या कर लेंगे, देखो यहाँ पे हम लोग सिक्स, तो सिक्स क्या होगा, यहाँ पे टेन, हम लोग टेन है ना, देखो ten, twenty, twenty, thirty, forty, fifty, six, इस तरीके से हम लोग को नंबर लिख लेना है, sixty, seventy, eighty, ninety, ten, ten करके लिख लेना है। इसका मतलब देखो ये गैप जो है टेन है, यानी कि सिक्स कहाँ पे होगा, तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव के अंदर में यहाँ पे होगा, इस जगह पे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक हम लोग डॉट लगा लेंगे। उसके बाद ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव में कितना हमारा है, फिफ्टीन है, तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव ये रहा हमारा, है ना, twenty to thirty, sorry twenty five to thirty, twenty five to thirty ये रहा हमारा, यानी कि हम लोग को फिफ्टीन चाहिए, तो फिफ्टीन ना यहाँ से इस जगह पे होगा, ठीक है। तो इस जगह पे भी एक हम लोग को क्या कर लेना है, इस जगह पे डॉट लगा लेना है। फिर thirty five, thirty to thirty five यहाँ पे कितना ट्वेंटी एट है, तो थर्टी टू थर्टी फाइव यानी कि यहाँ पे हम लोग को ट्वेंटी एट, यानी कि इसके थोड़ा सा ऊपर हम लोग को ये लगा लेना है। इस तरीके से ना सारे डॉट को लगाते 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 हम लोग को फिर ये जोड़ देना है। तो लेस देन क्या होता है, ये नीचे से ऊपर जाता है। उसी तरीके से मोर देन को भी बनाना है, तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव में हंड्रेड है, तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव यहाँ पे है हमारा, तो इसके सीधा सीधे हंड्रेड कहाँ पे होगा, इस जगह पे होगा, तो डॉट इस जगह पे डॉट डाल देना है। फिर ट्वेंटी फाइव टू थर्टी में कितना हम लोग का नाइन्टी फोर है, तो ट्वेंटी फाइव टू थर्टी यानी कि यहाँ पे twenty five to thirty five ninety four है, यानी कि यहाँ पे होगा डॉट। पहला डॉट हमारा यहाँ था, दूसरा डॉट हमारा यहाँ नाइन्टी फोर में, पहला डॉट दूसरा डॉट। इस तरीके से जो ना हम लोग को सारे ही डॉट्स को लगाते लगाते यहाँ पे तक ले आना है। और ये जो है जहाँ पे ये ज्वाइन हो रहा है उसका सीधा सीधी जो होता है ना, ये वाला जो इंटरसेक्ट कर रहा है एक तरीके से, तो इसके नीचे सीधा सीधे जो है ना ये हमारा मीडियन होता है। तो इस तरीके से हम लोग को बनाना पड़ता है ओगिव। आई होप कि जो ना मैंने एक्सप्लेन करने की आप लोगों को कोशिश की होगी। अगर आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना और काइंडली मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आगे आपको किस यूनिट के ऊपर वीडियो चाहिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।